नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना को लेकर जो है एक बहुत ही बड़ी अप्डेट यहाँ पे निकल के आई हुई है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैंने आप लोग को एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि अब जो है प्रधानमंत्री आवास योजना का जो पात्रता है उसमें बदलाव कर दिया गया है। पहले क्या था कि अगर आपके पास टीवी है, फ्रिज है, बाइक है तो आप लोग को जो है प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ नहीं मिलता था। लेकिन अब सरकार ने जो है नियम में बदलाव किया हुआ है कि अगर आपके पास जो है टीवी भी है, फ्रिज भी है, बाइक भी है, फिर भी आपको जो है प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ मिलने वाला है और इसके लिए जो है जल्द से जल्द आप लोग का जो सर्वे है उसको वहाँ पे शुरू किया जाएगा। तो अभी दोस्तों एक बहुत ही बड़ी अप्डेट निकल के आई हुई है कि आप लोग का जो सर्वे का काम है वो जल्द यहाँ पे शुरू होने वाला है। इसके बारे में जो सूचना है वो आप लोग यहाँ पे निकल के आ चुका है। किस प्रकार से आप लोग यहाँ पे सर्वे होने वाला है, कौन जो है यहाँ पे सर्वे करेंगे, किनके द्वारा जो है आप लोग यहाँ पे आवेदन होने वाला है, सब कुछ आप लोग का सूचना यहाँ पे निकल के आ चुका है। तो अगर आप जो है प्रधानमंत्री आवास योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो अभी जो है आप लोग अपना जो नाम है इस सर्वे में जुड़वा सकते हैं और उसके बाद आप लोग को पीएम आवास योजना का लाभ दे दिया जाएगा। कौन यहाँ पे सर्वे करेंगे, कहाँ से आप लोग को नाम जुड़वाना है, साथ में क्या क्या पात्रता में बदलाव किया गया है, क्या आपके पास यहाँ पे रहेगा फिर भी आपको जो है पीएम आवास योजना का लाभ मिलेगा, वो सब मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ। तो वीडियो को आप जो पूरा जरूर देखेगा। जितने भी लोग पीएम आवास योजना का लाभ लेना चाहते हैं, यानी कि जिनके पास जो है पक्का मकान नहीं है, उन सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। आप वीडियो पूरा देखिए, मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि कहाँ से आप लोग जो है सर्वे में नाम जुड़वा सकते हैं और कौन जो है सर्वे करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने जो है अभी तक हमारे टेलीग्राम या फिर Whatsapp channel से नहीं जुड़े हैं तो उसका जो लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट में मिलेगा, जरूर जो है ज्वाइन हो जाइए ताकि आपको हर एक अप्डेट जो है वो सबसे पहले मिल सके और जो भी आप लोग का नोटिस होता है, पेपर कटिंग होता है, वो आप लोग को टेलीग्राम पे प्रोवाइड करवा दिया जाता है। चलिए मैं आप लोग यहाँ पे दिखाने वाला हूँ कि क्या सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ है और सर्वे किस तरीके से होगा और कौन कौन लोगों का यहाँ पे जो नाम है वो पीएम आवास योजना लिस्ट में जुड़ने वाला है।
तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मेरे पास जो है एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है और इस पेपर कटिंग में आप लोग का जानकारी दिया हुआ है कि जो बदलाव किया गया है, जो योग्यता यहाँ पे बदला गया है, वो क्या यहाँ पे जो है बदलाव किया गया है। जैसे कि यहाँ पे देखिए जानकारी दिया हुआ है कि बाइक फ्रिज वालों को भी पीएम आवास, यानी कि मान लीजिए आपके पास जो है बाइक है, फ्रिज है, लेकिन आपके पास कोई भी पक्का मकान नहीं है तो भी आपको जो है पीएम आवास योजना का लाभ यहाँ पे दिया जाएगा। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया हुआ है कि मानक में बदलाव अगले माह से होगा सर्वे, यानी कि अभी जो है आप लोग का जो नियम है, जो योग्यता है उसमें बदलाव हो चुका है और अगले महीने से आप लोग का सर्वे शुरू होने वाला है। ये जो आप लोग का पेपर कटिंग में दिखा रहा हूँ ये आप लोग का सितंबर में जारी किया गया था, तो अक्टूबर में आप लोग का सर्वे शुरू होने वाला है। तो सर्वे के लिए भी जो है आप लोग का सूचना आ चुका है कि किस तरीके से सर्वे होगा और किनके द्वारा सर्वे आप लोग का किया जाएगा। तो यानी कि इसी महीने आप लोग का जो सर्वे वहाँ पे शुरू होने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए जानकारी क्या दिया हुआ है वो आप यहाँ पे समझिए। तो यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि मोटरसाइकिल और फ्रिज रखने वालों को भी अब प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का लाभ मिलेगा। नए मानकों पर ही इस बार लाभुकों का चयन होगा। इसको लेकर ग्रामीण विकास विभाग ने जिला को दिशा निर्देश जारी किया है। अगले महीने से नए सिरे से लाभुकों का चयन जो है, अगले महीने से नए सिरे से लाभुकों का चयन के लिए सर्वे शुरू होने की आसार है। यानी दोस्तों यहाँ पे क्या है कि आप लोग का जो दिशा निर्देश है वो आप लोग यहाँ पे जारी हो चुका है। हर एक जिले को जो है आप लोग का नोटिस यहाँ पे जा चुका है और आप लोग का जो है इसी महीने से जो सर्वे वहाँ पे शुरू होने वाला है और सर्वे के माध्यम से जो नए लाभावुक हैं उनका यहाँ पे जो सिलेक्शन है वहाँ पे किया जाएगा, उनका जो नाम है वो लिस्ट में यहाँ पे जोड़ा जाएगा। तो ये जो है आप लोग का अप्डेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है।
अब यहाँ पे अगर आपके पास जो है टीवी है, फ्रिज है, तो आप लोग यहाँ पे जो लाभ मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे भी कुछ आप लोग का जानकारी दिया हुआ है जो कि आपको जानना जरूरी है। यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया हुआ है कि इसमें कहा गया है कि परिवार के किसी सदस्य की प्रति माह आमदनी जो है पंद्रह हजार रुपये से अधिक है तो उन्हें पीएम आवास नहीं मिलेगा। यानी कि आपके परिवार में कोई भी व्यक्ति पंद्रह हजार रुपये से ज्यादा यहाँ पे कमाते हैं तो आपको जो है pm awas yojana का लाभ नहीं दिया जाएगा। यानी कि आपके परिवार में हर व्यक्ति का जो आय है वो पंद्रह हजार रुपये से कम होना चाहिए, तब जो है आप लोग यहाँ पे लाभ मिलने वाला है। तो ये जो है आप लोग का अपडेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है। साथ में यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है किन किन को आवास की स्वीकृति नहीं दी जा सकती है, इसका ब्यौरा जिले को भेजा गया है, यानी कि किनको किनको यहाँ पे लाभ नहीं मिलने वाला है, इसका भी पूरा लिस्ट आप लोग यहाँ पे जारी हुआ है। तो यहाँ पे देखिए इसके बारे में भी सूचना दिया हुआ है कि किनको किनको यहाँ पे लाभ नहीं मिलने वाला है, तो इन्हें नहीं मिलेगा लाभ, यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है। यहाँ पे बताया गया कि जिनके पास मोटर युक्त तीन पहिया चार पहिया वाहन है, मशीनरी तीन पहिया चार पहिया कृषि उपकरण है, पचास हजार रुपये अथवा इससे अधिक ऋण वाले किसान क्रेडिट कार्ड है, तो इन्हें पीएम आवास नहीं मिलेगा। यानी कि अगर आपके पास जो है तीन पहिया चार पहिया वाहन है, मान लीजिए आपके पास जो है मोटरसाइकिल है, तो आपको यहाँ पे लाभ दे दिया जाएगा। लेकिन वहीं आपके पास टेम्पो है या फिर जो है आपके पास चार पहिया वाहन है तो आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं मिलेगा। साथ में अगर आपका जो है केसीसी लोन पचास हजार रुपये से ज्यादा या फिर पचास हजार रुपये का है तो आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं मिलेगा। तो इस बात का भी आप लोग यहाँ पे ध्यान रखिएगा। अब अगला जानकारी दिया हुआ है कि अगर आप इनकम टैक्स देते हैं तो भी आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं मिलने वाला है। साथ में यहाँ पे जानकारी दिया हुआ है कि सरकार के पास पंजीकृत गैर कृषि उद्यम वाले परिवार, यानी कि अगर आप जो है कोई भी किसानी खेती नहीं करते हैं तो भी आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं दिया जाएगा। व्यवसाय कर देने वाले लोगों को भी यहाँ पे लाभ नहीं दिया जाएगा। ढाई एकड़ सिंचित भूमि अगर आपके पास है तो भी आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं मिलेगा, और असिंचित भूमि अगर आपके पास जो है पांच एकड़ से ज्यादा है तो भी आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं मिलेगा। यानी कि अगर आपके पास ज्यादा जमीन भी है तो भी आप लोग यहाँ पे लाभ नहीं दिया जाएगा। तो ये जो है कुछ आप लोग का जानकारी दिया हुआ है जिनको जिनको यहाँ पे लाभ नहीं मिलने वाला है, तो ये सब भी आप मिला लीजिएगा कि आपको जो है इसमें लाभ मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं कि यहाँ पे सर्वे किस प्रकार से होने वाला है, क्योंकि सर्वे को लेकर भी जो है नोटिस आप लोग यहाँ पे जारी हो चुका है। कैसे सर्वे होगा वो भी आप लोग यहाँ पे जानकारी आ चुका है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास जो है एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है और ये जो पेपर कटिंग है ये उन्नीस दस दो हजार चौबीस को यहाँ पे जारी किया गया है। दैनिक भास्कर में जो ये आप लोग का सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ है। यहाँ पे देखिए जानकारी दिया हुआ है कि pm awas yojana के लिए नए लाभुकों का सर्वेक्षण पंचायत रोजगार सेवक भी करेंगे, यानी कि जो पंचायत रोजगार सेवक हैं उनके द्वारा भी आप लोग का जो सर्वे है वहाँ पे किया जाएगा, जो नए लाभुक हैं उनका नाम यहाँ पे जोड़ा जाएगा। साथ में यहाँ पे और भी जानकारी है, आप देखिए जानकारी दिया हुआ है कि प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत नए लाभुकों की सूची बनाने के लिए पंचायत रोजगार सेवक भी सर्वेक्षण करेंगे। जिन ग्राम पंचायतों में आवास सहायक नहीं है वहां पर रोजगार सेवक यह काम करेंगे। ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार ने अधिकारियों को यह निर्देश दिया है। तो इस तरीके से सूचना पे निकल के आया हुआ है कि जिन भी पंचायत में जो है आवास सहायक नहीं है उन पंचायतों में जो रोजगार सेवक होते हैं उनके द्वारा आप लोग का जो सर्वेक्षण है वहां पे किया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों नियम क्या बनाया गया है कि जो भी आवास सहायक होते हैं उनके द्वारा जो है pm awas yojana के लिए जो लिस्ट है वहां पे तैयार किया जाएगा, उनके द्वारा जो सर्वेक्षण है वहां पे किया जाएगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे ग्राम पंचायत हैं जिनमें कि आवास सहायक जो है नियुक्त नहीं किए गए हैं, तो जहां पे आवास सहायक नियुक्त नहीं हुए हैं वहां के जो रोजगार सेवक हैं उनको जो है ये काम दिया जाएगा और वो जो है सर्वेक्षण करके यहाँ पे जो लिस्ट है वहां पे तैयार करवाएंगे। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको पता करना है कि आपके पंचायत में आवास सहायक हैं या फिर नहीं है।
अगर आपके पंचायत में आवास सहायक हैं तो उनसे डायरेक्टली आप जाकर मिलिए, उनको बोलिए कि हमको जो है पंचायत उनको बोलिए कि हमको जो है pm awas yojana का लाभ चाहिए, तो आप लोग वहाँ पे लाभ दिलवा देंगे। लेकिन वहीं मान लीजिए आपके पंचायत में आवास सहायक नहीं होते हैं तो यहाँ पे जो रोजगार सेवक होंगे उनसे आप जाकर बात कीजिए, वो आप लोग का जो नाम है वो लिस्ट में यहाँ पे जोड़ देंगे। अब यहाँ पे लिस्ट में नाम जुड़वाने के लिए हो सकता है कि आप लोग को जो है कुछ डिटेल यहाँ पे मांगा जाए, जैसे कि यहाँ पे हो सकता है कि राशन कार्ड मांगा जाए, आप लोग का आधार कार्ड मांगा जाए, तो ये सब डिटेल जो है आप उनको उपलब्ध करवाइएगा। उसके बाद जो लिस्ट है उसमें आप लोग का यहाँ पे नाम जोड़ दिया जाएगा। तो इन दोनों में से किसी एक से आपको जाकर बात करना है। सबसे पहले पता करना है, सबसे पहले पता करना है कि आपके पंचायत में आवास सहायक हैं या फिर नहीं है, और अगर आवास सहायक नहीं है तो जो रोजगार सेवक हैं उनसे जाकर मिलिएगा, उनको आवेदन दीजिएगा, वो आप लोग का जो नाम है वो लिस्ट में यहाँ पे जोड़ देंगे। इन्हीं दोनों के माध्यम से आप लोग का जो नाम है वो यहाँ पे जुड़ने वाला है, इन्हीं दोनों के माध्यम से आप लोग का जो सर्वे वहाँ पे होने वाला है। तो इस तरीके से अप्डेट यहाँ पे निकल के आया हुआ है। जिनको भी pm awas yojana का लाभ चाहिए वो जो है इन दोनों में से किसी एक से मिल लीजिए, आपको जो जानकारी मिल जाएगा, आप लोग वहाँ पे जो लिस्ट में नाम है वो यहाँ पे जुड़ जाएगा। तो इस तरीके से सूचना यहाँ पे निकल के आया हुआ था, सारा जानकारी मैंने आप लोग वहाँ पे दे दिया है।
तो जैसा कि आप लोगों ने देखा दोस्तों, मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है कि किनका किनका नाम जो है pm awas yojana का जो लिस्ट है उसमें जुड़ने वाला है, क्या जो है प्रक्रिया रहने वाली है और किस तरीके से आप लोग वहाँ पे सर्वे होगा वो भी मैंने आप लोग वहाँ पे बता दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, subscribe करिए हमारे चैनल को, साथ ही साथ इस वीडियो को, ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।